नवस्कार प्यारे बच्चों मैं विजय हैं बच्चों आज हम BSC 1st year Physics Paper 2 का Unit 2 का स्टार्ट कर रहे हैं प्यारे बच्चों इलेक्ट्रो इस्टेटिक इस्थीर वैद्दूत बच्चों आज हम लोग सबसे पहले जानकारी लेंगे विद्दू छेत्र कीति ब्रता electric field intensity, intensity आप electric field उसके बाद विद्दू आवेज के कारण विद्दू छेत्र कीति ब्रता electric field intensity due to point charge इसके बाद आगे बढ़ते जाएंगे अब physics स्टार्ट हो गया है इसका मतलाब इसको complete करके ही दम लेंगे प्यारे बच्चों याद रखेगा आपने अभी तक हमारा एप डाउनलोड नहीं किया है तो अवसे डाउनलोड कर लो क्योंकि maximum lecture मैं उसी में डालने वाला हूँ वह भी free इस साल के लिए बाकी आने वाले समय का देखेंगे जो भी होता है ठीक है तो चली आईए आज की क्लास की सुरुबात करें देखें आपको क्या मिलता है प्यारे बच्चों तो इलेक्ट्रो स्टेटिक्स हना यह दिखेगा यह हमारा एप का क्योर कोड है इसको देखकर डाउनलोड कर सकते है सबसे पहले बच्चों इस्तीर वैद्दूत ऐसे तो आपने क्लास 12 हो भी पढ़ा है अना चार्ज देखो हम लोग जहां इस्टेडि कर रहे हैं चार्ज इस एट रेस्ट रेस्ट में चार्ज का स्टेडि करना ही इलेक्ट्रो एस्टेटिक होता है इलेक्ट्रो मनब इस्थीर वैद्दूत, ऐसा है सब्दों में देखिए, इस्थीर वैद्दूत, वैद्दूत का इस्थीर होना ठीक है, तो आए, ऐसे तो ये सब पढ़ लिए हो, ज़्यादा बताने के जुरत नहीं है, सबसे पहले हम विद्दू छेत्र के बारे में बात करते हैं, तो विद्दू छेत्र होता क्या है, किसी विद्दू छेत्र के चारो और का छेत्र, जहां तक उस विद्दूत का, जहां तक उस आवेस का, जहां तक उस चार्ज का इफेक्ट होता है, प्रभा होता है, हम उसको क्या कहते हैं, विद्दू छेत्र कहते हैं, पता है न? और इसी विद्दु छेत्र के अंदर रखे या उपस्थित एकांक धनावेश जिसको कि आप परिच्छनावेश टेस्चार्ज कहते हो प्यारे बच्चों जितने बलका अनभाव करता है जितने फोर्स एक्सपरियेंज्ड करता है हम उसे उस विंदु पर विद्दु छेत्र की तिवरता कहते हैं पता है ना बिल्कुल पता है तो यह सब डेफिनिशन आपको ध्यार रखना पड़ेगा सबसे पहला विद्दु छेत्र विद्दु छेत्र किसी विद्दु आवेश के चारो ओर का वह छेत्र जहां तक इसका प्रभाव होता है उसे विद्दु छेत्र कहते हैं अब हम देखेंगे विद्दु छेत्र कि तीवरता इलेक्ट्रिक फिल्ड पहले हमने देखा इलेक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी आईए बात करते हैं विद्दु छेत्र की तीवरता बचो विद्दू छेत्र की तिवरता क्या है विद्दू छेत्र में उपस्थित या विद्दू छेत्र में रखे एकांक आवेश या परिच्छन आवेश जितने बलका अनभव करता है जितना फोर्स एक्सपेरियेंजड करता है हम उसे उस विद्दू पार विद्दू छेत्र की तिवरता कहते हैं याद रखेगा प्यारे वच्चों क्या बोला मैं विद्दू छेत्र की तिवरता विद्दू छेत्र में रखे या उपस्थित जो लिखना है विद्दू छेत्र में उपस्थित एकांख आवेश या इकाई आवेश इसी को हम परिच्छन आवेश कहते हैं टेस्ट चार्ज के नाम से जानते हैं परिच्छन आवेश जितने बल का अनुभाव करता है जितना फोर्स एक्स्प्रिजिट करता है जितने बल का अनुभाव करता है उसे उस बिंदू पर विद्दु छेत्र की तिवरता कहते हैं प्यारे बच्चों ठीक और इसे कैपिटल इसे प्रदर्शित करते हैं इट इस रिप्रेजेंटेड बाई कैपिटल इ यहां एक वेक्टर क्वांटिटी है प्यारे बच्चों यहां सदीस राशी है अब देखे इसको हम डिफाइन करेंगे देखेगा सिंपल मा लेते हैं क्यू चार्ज कितना फोर्स एक्सपरियंस कर रहा है क्यू चार्ज एफ फोर्स एफ बल एक्सपरियंस कर रहा है तो यूनिट चार्ज कितना करेगा तो इसको यूनिट बनाईएगा यह यूनिट बनाऊंगा तो यह कहां आएगा इधर आएगा आया तो यही जो है विद्दु छेतर की तिवरता होगा क्या बोला क्यू चार्ज एफ फोर्स फिल किया यही एफ़पान क्यो विद्दू छेत्र की तिवरता होगी तो हम परिभासा से जानेंगे कि विद्दू छेत्र की तिवरता होता है बल बटे आवेस कैसे परिभासा से निकला समझ में आया बिल्कुल आया प्यारे बच्चो चलिए आईए एगा लिखते हैं इसको, विद्दुछेत्र की तिवरता, विद्दुछेत्र की तिवरता, इसके हिसाब से क्या हो जाएगा? बल, बटे, आवेश, इलेक्टिक फिल्ड इंटेंसिटी इस इक्वल, फोर्स डिवाइड़ बाई चार्ज, फोर्स डिवाइड़ बाई चार्ज, अब यहाँ पर देखो, इसको हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं, वेक्टर है, आपने देखा, फोर्स को एफ, तो पहले तो सि मैगनिट्यूड, बाद में वेक्टर की बात करेंगे, इन मैगनिट्यूड राइट करते हैं, अब सदी सुरूप में लिखियेगा, तो E is equal होता है, प्यारे बच्चों, F upon कितना क्यों होता है, जब कभी भी कोई definition पूछे जाते हैं, तो उनके साथ हमेशा उसका unit और dimension भी ध्यान में रखना होगा, उसमें full marks मिलता है, प्यारे बच्चों, तो अब हम इसका, हना, क्या बताएंगे, unit बताएंगे, वीमी, सुत्र बताएंगे, dimension बताएंगे, तो unit, याने काई, unit क्या होता है, भाई? सबसे पहला इन SI system, SI पधती में, क्या होगा SI पधती में, देखो, बल को हम क्या कहते हैं, निउटन, क्यों को हम क्या कहते हैं, चार जहें कुलाम, क्यों क्यूंटन बटे कुलाम, निउटन पर कुलाम, इसी को हम CGS पद्धती में इन CGS सिस्टम CGS पद्धती इसको कहते हैं निूटन आई होता है डाइन पर इस्थेट कुलाम इस्थेट कुलाम ठीक है प्यारी बच्चो अब आप डाइमेंशन की बात करो वीमी सुत्र की बात करो वीमी सुत्र किसका E का तो ये बलका वीमा F बटे कितना है Q F के लिए आप क्या जानते हो ML T-2 Q क्या हो गया Q कहां से आया बच्चो आवेश प्रवाह कि दर को हम क्या कहते हैं 12 is equal charge divided by time होता है तो इस तरीके से हम Q is equal IT लिखेंगे तो भई मूल जो मात्रक है इसका ठीक है fundamental quantity कौन है भई current तो उसके लिए हम जानते हैं A और इस तरीके से Q का हो जाएगा कितना AT time का T तो हमें यहाँ पर मिला कितना यह मिला M E का यहने force का क्या हो गया ML T minus 2 Q का कितना हो गया AT तो ML T minus कितना 3 और A minus कितना 1 तो यह इसका dimension मिल गया इस तरीके से आप कर सकते हो प्यारी बच्चों ठीक तो बिलकुल यह definition दिहार रखेगा बचों देखो electricity है कोजी भी पूज सकते हैं हम पूरा बताते जाएंगे आपको इस तरीके से आपको करते जाना है चलिए आईए अब हम देखेंगे बिंदू आवे इसके कारण किसी बिंदू पर विद्दू छेत्र की तिवरता किस धन्ट से ग्याद करते हैं इसके बारे में बात करेंगे ठीक है इलेक्टिक फिल्ड एंटेंसिटी डिव टू पॉइंट शार्ज आईए देखें विद्दू छेत्र की तिवरता बिंदू आवे इसके कारण विद्दू छेत्र की तिवरता बिंदू आवे इसके कारण विद्दू छेत्र की तिवरता तो बच्चों चलिए देखें जरा कैसे करेंगे यह देखें यह हमारे पास एक बिंदू आवेस है क्यों यह बिंदू आवेस अब इसको हम एक पॉइंट माल लेते हैं ओ ठीक है न ओ पर एक बिंदू आवेस क्यों है इसे आर दूरी पर एक बिंदू हम ले लेते हैं क्या प यहां से दूरी कितना है इसका आर हमें इस बिंदु पीपर क्या करना है विद्दुचेत्र की गणना करना है बिंदु पीपर विद्दुचेत्र की तिवरता हमें क्या करना है ग्याद करना है तो आपको पता है ना विद्दुचेत्र की परिभासा बाइडेफिनिशन आफ एलेक्ट्रिक फेल्ड या एलेक्ट से experience करता है याने एकांक आवेश जितना बल अनभाव करता है हम उसे उस बिंदू पर विद्धुचेत्र की तिवरता कहते हैं हमें यहां पर बिंदु पी पर विद्धुचेत्र की गणना करना है इसका मतलब हमें बिंदु पी पर एक test charge परिच्छन आवेश की गणना यहने पहले हमको suppose करना होगा assumed करना होगा तो हम यहां पर क्या माल लिए या ऐसा कर सकते हैं इसको हम परिच्छन आवेश क्यों आट ले लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक यह क्यों नाट ले लिया गया अब यहां पर देखते हैं देखो सबसे पहले माल लो बिन्दू ओ पर क्या है आवेश क्यों है ओ से आरदुरी पर एक बिन्दू पी है एक बिन्दू पी है जिस पर विद्दू छेत्र की तिव्रता ज्याद करना है कहां पर पी पर इसके लिए बिन्दू पी पर बिन्दू पी पर एक परिच्छन आवेश क्यों जिरो की क्या करते हैं कलपना करते हैं जिउम्ड किया गया प्यारे बच्चों ठीक है ओ एक पॉंट है क्यूंट चार्ज है आठ डिस्टेंस पर पॉंट पी है जिस पर एलेक्ट्रिक फिल्ड इंटेंसिटी आकाउंट करना है इसके लिए हमने एक चार्ज यानि टेस्ट चार्ज क्या किया एज्यूम्ड किया देखो प्यारे बच्छो यह हो गया हाँ तक अब देखो इसमें ध्यान दो बाई कुलमस ला कुलाम के नियम से क्या जानते हैं कुलाम के नियम से ओपी पर लगने वाला बल देखें यह भी पाजिटिव चार्ज यह भी पाजिटिव चार्ज दोनों में क्या होगा रिपल होगा प्रतिकर्शन होगा प्यारे बच्छो यह कहां जाएगा इस डारेक्शन में जाएगा फोर्स जो है उस डारेक्शन में जाएगा तो यहाँ परोपी पर लगने वाला बल क्या हो जाएगा भाई एफ इस इक्वाल आप जानते हो वन अपान फोर पाई एपसलान नाट या इसमाल के ले सकते हो कॉंस्टेंट को बाद में लगा सकते हो ठीक है याद रखेगा यह सब जानते हो प्यारे बच्चों आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा है वन अपान फोर पाई एपसलान नाट और यह क्या हो गया क्यू अपान स्वारी क्यू क्यू नाट अपान दोनों के बीच दूरी आपने एक उलम्स ला देखा होगा यह आपको मिला यह हो गया एलांग ओपी ओपी की दिशा में एलांग ओपी अब यह एक्वेशन नंबर फर्स्ट एट पॉइंट पी बिंदू पी पर बिंदू छेतर की तिवरता की परिभासा से बिदधू छेतर की जब क्यों नाट वाने तो क्यों नाट लेंगे इफ़ अपन क्यों नाट टेस्ट चार्ज को हमने क्यों नाट लिया है यह समिकर नंबर कितना दो अब हम समीकरन एक कमान कहां रखेंगे समीकरन दो में रखेंगे रखिएगा क्या किया आपने दो हना आपके पास equation first और equation second है equation का one का value equation two में आपने put किया तो e is equal आपको क्या मिला एप का value क्या है एप का value one upon four pi epsilon not q q not upon r square और ये हो गया upon कितना q not तो ये जो q not है q not से cancel हुआ प्यारे बच्चों e is equal क्या हो गया one upon four pi epsilon not q upon r square तो यही क्या है बिंदू आवेस के कारण आर दूरी पर इस्थीत बिंदू पी पर बिंदू छेतर की तिवरता आप इसको standard मानिए आप किसी भी point के लिए distance पता होना चीए हना बिंदू यहने बिंदू छेतर की point charge के कारण बिंदू छेतर की तिवरता e is equal one upon four pi epsilon not q upon r square होगा आपने इसका unit भी देखा है निउटन पर कुलाम तो यह इस तरीके से हम देंगे और यही बिंदू आवेस के कारण बिंदू छेतर की तिवरता है ठीक है प्यारे बच्चों चली आगे बढ़ते हैं देखते हैं अब आता है बच्चों कोशन परावईदू तांग क्या है परावईदू तांग यह भी पूछे देते हैं ठीक है तो बच्चों आपने देखा है वायू और निर्वात में आर्दूरी पर इस्थेत दो आवेसों के बीच लगने वाला बल क्या जानते हो? देखे, आप जानते हो वायू या निर्वात में आर्दूरी पर इस्थेत आर्दूरी पर इस्थेत दो आवेसों के बीच क्यू वन और क्यू टू के बीच लगने वाला बल एफ इसिक्वल होता है बन अपान फोर पाई एफसलान नाट अपान कितना आरी स्थेत ये किस के लिए है? वायू या निर्वात के लिए है यही चीज ये दी माध्यम में देते हैं माध्यम में आरदुरी पार इस्थेत दो आवेशों क्यू अन और क्यू टू के बीच लगने वाला वाल इसको हम मा लेते हैं एफ डेस या हो जाएगा वन अपान फोर पाई एफसलान नाट और साथ में लगाएंगे कैपिटल के यही कैपिटल के क्या है? माध्यम का पराविदू तांक बने वास्तों में के हाना जो भी वहाँ पर मेडियम है माध्यम है आपको पता है न अना कंड़क्टर के लिए चाला के लिए अनन्थ होता है जल के लिए क्या होता है? 80, 80 होता है वाईव निर्वात के लिए केज इक्वाल 1 होता है यह सब अलग-अलग होते हैं प्यारे बच्चों याद रखेगा तो Q1, Q2 अपान कितना है यह समीकर नमबर कितना दो हमें तो इसको डिफाइन करना है तो अब क्या करेंगे? समीकरन एक को क्या करेंगे? एक मिनट समीकरन एक को दो से भाग देंगे यस देखते हैं समीकरन एक को दो से भाग देने पर चलो देते हैं कितना हो जाएगा if upon कितना f dash is equal क्या मिलेगा भाई 1 upon 4 pi epsilon 0 q1 q2 upon r square 1 upon 4 pi epsilon 0 capital K q1 q2 upon r square अब इन में से हम क्या करते हैं यह जो है यह cancel कर देते हैं प्यारे बच्चों क्या मिलेगा आपको आपको मिलेगा a upon f dash is equal 1 upon 1 upon k यह उल्टा होकर उपर जाएगा तो k is equal a upon इस प्रकार क्या परिभासित हुआ वायू या निर्वात में दो बिंदू आवेसों के बीच लगने वाला बल और माध्यम में दो बिंदू आवेसों के बीच लगने वाले बल के अनुपात को माध्यम का पराविदुतां कहते हैं ठीक है क्या बोला इस प्रकार परिभासा बन गया इस प्रकार वायू या निर्वात में एर आर वैक्यों वायू या निर्वात में दो बिंदू आवेसों के बीच लगने वाले बल और माध्यम में दो बिंदू आवेसों के बीच लगने वाले बल के अनुपाद को माध्यम का परावैदू तांक कहते हैं विद्व सिल्ता के पदों में चुकि हम जानते हैं यह होता है एपसलान परावैदू तांक कहते हैं माध्यम का परावैदू तांक कहते हैं रखेगा तो यह भी परिभासित कर सकते हो यदि आपको करना है तो ठीक है हम इसको कहते हैं विद्दू सिल्ता और म्यूनाथ होता है चुम्बकन सिल्ता परमेबुलिटी यह परमिटिविटी ठीक है याद रखेगा प्यारे बच्चों तो इस तरीके से हना यह आपका परिभ बढ़िया से कंप्लीट करेंगे चिंता की बात नहीं है प्यारी बच्चों पहले फर्स्टियर करेंगे उसके बाद धिरी धिरी सेकंडियर फाइनल में भी पहुंचेंगे एक साथ तो नहीं कर पाएंगे कोशिस करेंगे जल्दी से हो जाए ठीक तो बच्चों इसका पीड नमस्कार